क्या कभी आपने पोई की दाल इस तरह से बनाई है? अगर बनाई है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये दाल कैसी लगती है, और नहीं बनाई है तो प्लीज़ इसे ट्राई कीजिए। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। ये मैंने पोई का साग लिया है 500 ग्राम। इसको मैंने चार से पाँच पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। ये देखिए, इसे अच्छे से वॉश करना है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मिट्टी होता है, बारिश का टाइम है। इसके बाद मैंने इसे बारीक काट लिया है, ये देखिए इस तरह से। अब लिया है मैंने एक कप चना दाल। चने दाल को मैंने चार से पाँच घंटे के लिए सोक कर लिया। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप दो घंटे या एक घंटे के लिए भी सोक कर सकते हैं। तो इस चना दाल को अच्छे से सोक करने के बाद अब मैं डाल रही हूँ इसे, ट्रांसफ़र कर रही हूँ कुकर में, प्रेशर कुकर में। तो सारे पोई के साग को इसी में ट्रांसफ़र कर लीजिए। साथ ही अब इसमें डाल रही हूँ मैं सोक किया हुआ चना दाल। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो glass pani. पोई में ऑलरेडी पानी होता है, काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर होता है, तो अब बहुत ज़्यादा पानी ना डालें। अब ले रही हूँ एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून haldi powder, एक Bayleaf तेज़पत्ता, तीन लिया है मैंने लौंग। और अब इसे हम ढक्कन लगाकर इसमें प्रेशर कुक कर लेंगे दो से तीन सीटी लगने के लिए, क्योंकि दाल हमने सोक किया हुआ है तो ये जल्दी पक जाएगा। अब ले रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून haldi powder, half table spoon ले रही हूँ मैं लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून ले रही हूँ dhaniya powder, एक टेबल स्पून ले रही हूँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून ले रही हूँ kali mirch powder. क्योंकि ये दाल है तो इसमें हम बहुत ज़्यादा मसाले जो हैं बिल्कुल नहीं डालेंगे, थोड़ा सा कम मसाला यूज़ करना है इसमें। अब इसमें हम पानी डालकर थोड़ा सा इसका एक इस तरह से देखिए पेस्ट बना लेंगे। दाल जो है पक चुका है तो इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल जो एकदम परफेक्टली पका है, बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है इसको, ओवर कुक नहीं करना है। ये देखिए दाल आपको इस तरह से मसल कर देख लीजिए कि दाल पक चुका है। मैं इसमें से जो साबुत दाल है उसे थोड़ा सा निकाल लेती हूँ, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और बाकी का जो है दाल घोटनी होती है ना, आप उससे घोट लीजिए इस तरह से, ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। जो तेज़पत्ता है उसका काम ख़त्म हो चुका है, इसलिए मैंने उसे निकाल लिया है। दाल जो है मैंने घोट लिया है अच्छे से। अब एक कढ़ाई गरम कर लीजिए और इसमें मैं डाल रही हूँ चार टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं आप वो डाल सकते हैं। मैंने डाला एक टेबल स्पून ज़ीरा। जीरा को अच्छे से क्रैकल होने दीजिए।
इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज को हमें जो है कलर चेंज होने तक पकाना है, यानी कि गोल्डन होने तक इसे पकाना है। इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें डाल रही हूँ मैं एक पिंच हींग। दाल है तो हींग का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। इसके बाद मैंने डाला है आधा टुकड़ा डाला है मैंने दालचीनी का। एक टेबलस्पून डाल रही हूँ मैं इसमें लहसुन का पेस्ट। इसमें लहसुन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून अदरक, कुटा हुआ अदरक। और इसे एक मिनट तक चलाते हुए पका लीजिए जिससे इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब मैंने डाला है एक टेबलस्पून हरी मिर्च, यानी कि एक हरी मिर्च एक या दो डाल सकते हैं आप। अगर आप बहुत ज़्यादा चटपटी खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसके बाद हमने जो मसालों का घोल बनाया था वो डाल दिया है मैंने। गैस की फ्लेम को आपको स्लो रखना है जिससे मसाले जो हैं जले नहीं। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ जिससे मसाले जले नहीं। अब इसे हम चला लेते हैं एक मिनट के लिए। अब इसमें मैं डाल रही हूँ तीन टमाटर की प्योरी। मैंने तीन टमाटर को पीस लिया था, आप बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। इसके बाद टमाटर के साथ ही साथ जाएगा इसमें नमक। एक टेबलस्पून मैंने नमक डाला है। याद रहे नमक हमने पहले भी डाला है दाल में, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही नमक डालें। अब इसे हम ढककर दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं, बीच बीच में चलाते रहना है। और ये देखिए मसालों से तेल जो है वो सेपरेट हो चुका है। अब इसमें डाल देते हैं हमने जो दाल रखा था, दाल डाल देते हैं इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए दाल जो है कितनी अच्छी दिख रही है ये। अब मैं डाल रही हूँ जो हमने चना दाल निकाल लिया था साबुत बॉईल करने के बाद, वो डाल दिया मैंने, जिससे ये अलग से थोड़ा सा लुक इसका अच्छा है और टेस्ट भी अच्छा है। अब इसे ढककर उबाल आने तक पकाना है। तो ये देखिए उबाल आ चुका है इसमें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबलस्पून कसूरी मेथी। और ये देखिए दाल में उबाल आ चुका है और दाल जो है पक चुका है। अब इसमें लास्ट में डाल रही हूँ मैं बारीक कटा हुआ धनिया एक टेबलस्पून। और ये देखिए थिकनेस जो है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं दाल की, जितनी भी आपको चाहिए, पतली या फिर गाढ़ी। अब लगाते हैं इसमें एक तड़का। एक तड़का पैन में आपको डालना है दो से तीन टेबलस्पून ऑयल, एक टेबलस्पून मैंने डाला है ज़ीरा, दो टेबलस्पून मैं डाल रही हूँ इसमें लहसुन। इसे गोल्डन होने तक हमें पकाना है। साथ ही मैंने इसमें डाला तीन साबुत लाल मिर्च।
और अब इसमें हम लगा देते हैं तड़का। और ये देखिए दाल जो है एकदम रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।